हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग एसएससी जीडी एग्जाम 2023-24 के आल शिफ्ट में पूछा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों एसएससी के द्वारा कंडक्ट करवाए गए विभिन्न प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से शामिल करने का प्रयास किया गया है। साथ में दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट को भी पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि एसएससी जीडी एग्जाम 2023-24 में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? जनरल साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा एडवर्ड जेनर ने। अब चलेंगे दोस्तों जनरल साइंस से जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके हर एग्जाम से पूछे आते हैं उनको एक साथ कवर करते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, विद्युत धारा का मात्रक क्या है, ये हमें बताने हैं। तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब मापने में किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा बैरोमीटर का। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए दोस्तों, हम लोग एक क्वेश्चन एक टॉपिक से उठाएंगे, पुनः उनसे जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं सबको एक साथ कवर कर लेंगे। ये हमारी स्ट्रेटजी होगी दोस्तों, जो कि सिस्टमेटिक रहेगी और आप लोग भीड़ से आगे रहेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, समुद्र की गहराई मापने में किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा फैदोमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय आर्द्रता मापने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो हाइग्रोमीटर का किया जाता है। किसका? हाइग्रोमीटर का। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों आप लोग एक बार रिवीजन जरूर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन सा है? करेक्ट आंसर होगा सीस्मोग्राफ। क्या है? सीस्मोग्राफ है। एक पैमाना होता है दोस्तों, वो भी बार बार पूछा था, रिक्टर स्केल, यानी किस पैमाने पे भूकंप की तीव्रता की माप की जाती है, तो रिक्टर स्केल है। रिक्टर स्केल पैमाने पे सीस्मोग्राफ नामक यंत्र से भूकंप की तीव्रता की माप की जाती है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा जे जे थॉम्सन ने। नेक्स्ट है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो ई गोल्डस्टीन है। और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक है। तीनों एक साथ डाल दिया गया दोस्तों, तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम लोग अलग अलग पढ़ते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, यहाँ पे तीनों एक साथ डाल दिया गया है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन, प्रोटॉन की खोज ई गोल्डस्टीन और न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक। अगला क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड होता है। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट होता है। वह खाने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। ये भी एक साथ डाल दिया गया दोस्तों, काफी कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, अलग अलग क्वेश्चंस को हम लोग पढ़ते हैं, इसलिए तीनों को एक साथ कवर कर दिया गया है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल है। नेक्स्ट है, खट्टे फलों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल है। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लैक्टिक अम्ल है। और इमली और अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्ट्रिक अम्ल है। और लास्ट है, सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो मैलिक अम्ल है। सारे ध्यान रखेंगे दोस्तों, एक एक क्वेश्चन अलग अलग से ये घुमा घुमा के हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और हम लोग यहाँ से बराबर प्रिपेयर नहीं रहते तो ये क्वेश्चन हमारे गलत हो जाते हैं, इसलिए एक साथ सारे क्वेश्चंस को डाल दिया गया है। नेक्स्ट है, पिसीकल्चर का में किसका अध्ययन किया जाता है? तो मत्स्य पालन का किया जाता है। सिलेक्टेड क्वेश्चन है दोस्तों, पिसीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? मत्स्य पालन का। नेक्स्ट है, हार्टिकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? तो पुष्प एवं फल वाले पौधों का अध्ययन किया जाता है। किसमें? ये पुष्पों एवं फलों दोनों के अध्ययन से संबंधित है हार्टिकल्चर, और पिसीकल्चर का संबंध है मत्स्य पालन से। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल होता है। वह विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल होता है। ये भी एक साथ डाल दिया गया है दोस्तों, अलग अलग देखते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं आप, एक बार इनका रिवीजन जरूर कीजिएगा या फिर हमारा पीडीएफ लेकर दोस्तों अंडरलाइन लगा के एक अच्छी प्रिपरेशन कीजिएगा ताकि आप लोगों की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पीलिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत होता है। क्षय रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो फेफड़ा है। और टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आंत है। तीनों सिलेक्टेड हैं, एक साथ डाल दिए गए दोस्तों, रिवीजन जरूर कीजिएगा या फिर पीडीएफ लेके अंडरलाइन लगा के एक अच्छी प्रिपरेशन कीजिएगा। चलते हैं दोस्तों हम लोग पीडीएफ की ओर, थोड़ा सा यहाँ पे बात करेंगे पीडीएफ के बारे में। चार पीडीएफ हमारा लगा हुआ है, पुनः हम लोग क्वेश्चंस की ओर चलेंगे। पहला पीडीएफ दोस्तों SSC GD 2024 का है, जिसका एग्जाम 20 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, जिसका हम लोग यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। इसका जो आपका पाठ्यक्रम दोस्तों जीके जीएस, जिसमें आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स वह हिंदी के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। अगर आप दोस्तों इनके कंप्यूटर एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं। इसकी पेड फीस टोटल पचास रुपये रखी गई है। अगला पीडीएफ है बिहार एसएससी 10+2 2023, इसमें भी आपका पाठ्यक्रम दोस्तों सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान व करंट अफेयर्स, जिनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया गया है। इसकी भी दोस्तों पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई। अगर आप चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर कर जुड़ सकते हैं। दोनों के कंबाइन की मांग हो रही है दोस्तों, जो कि नहीं किया जा सकता, मैं बार बार बोलता हूँ। बिहार एसएससी में दोस्तों आपके बिहार स्पेशल यानी बिहार जीके से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन एसएससी जीडी में नेशनल लेवल के क्वेश्चंस होंगे।
दूसरी बात है, बिहार एसएससी में आपका हिंदी का पाठ्यक्रम शामिल नहीं है, लेकिन एसएससी जीडी में हिंदी के क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। वहाँ दोस्तों एसएससी जीडी और बिहार एसएससी में देखा जाए तो बिहार एसएससी में आपके जनरल साइंस से लगभग 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन एसएससी जीडी में कम पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चंस के ट्रेंड में दोस्तों काफ़ी डिफरेंस है, इसलिए हम लोग यहाँ पे कंबाइन नहीं कर सकते और किसी भी क्वेश्चन पे रिस्क नहीं लिया जा सकता। तीसरा पीडीएफ है हमारा यूपी पुलिस कांस्टेबल 2023, जिनका पाठ्यक्रम दोस्तों जिसमें आपका जीके है, जीएस है, current affairs है, यूपी स्पेशल भी इसमें जुड़ेगा और पुलिस व्यवस्था से संबंधित सामान्य सचेतता के भी क्वेश्चंस आपके जुड़ेंगे। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल दोस्तों 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। इसकी पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। अगर आप चाहते हैं दोस्तों तो व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके जुड़ सकते हैं। यहाँ एक बात ध्यान दीजिएगा, जो आपका मैथ व रीजनिंग बचता है दोस्तों उनका पीडीएफ नहीं बन सकता, आप लोग जानते हैं, ये आपका बच जाता है। इनके आप लोगों को दोस्तों वीडियोस देख के एक अच्छी प्रैक्टिस करनी होगी। इस तरह से आप लोगों की पूरी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाती है, जो कि हमारे भी दोस्तों स्टडी चैनल पे रीजनिंग के अच्छे वीडियोस डाले जा रहे हैं। और लास्ट पीडीएफ यूपीपीएससी आरओ आरओ 2023 के पीटी एग्जाम में है दोस्तों, जिसका आपका दो पेपर करवाया जाएगा, जीएस यानी सामान्य अध्ययन 140 क्वेश्चंस का, वह सामान्य हिंदी 60 क्वेश्चंस का, जिसमें सामान्य हिंदी के केवल 6 चैप्टर शामिल हैं। इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। अगर आप चाहते हो दोस्तों तो व्हाट्सएप पर मैसेज कर कर जुड़ सकते हैं। इसकी भी पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। एसएससी जीडी और बिहार एसएससी फिफ्टी रुपीज़ और यूपी पुलिस कांस्टेबल वह दोस्तों यूपीपीएससी आरओ आरओ के 40 पीडीएफ है, इसलिए इसकी पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। तो अगर चाहते हैं दोस्तों तो व्हाट्सएप पर मैसेज कर कर जुड़ सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, महात्मा गांधी ने सन 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से आरंभ किया था? ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर आपके क्वेश्चन में ही डाल दिया गया है, ये भी बार बार पूछा जाता है। इसलिए दोस्तों ऐसे पीडीएफ को बनाने में काफ़ी मेहनत करनी होती है कि जो आपके ट्रेंड में रहे, आपको सहजतापूर्वक याद हो सके और वो सारे टॉपिक्स जो आपके ट्रेंड में रहते हैं एसएससी के पूरी तरह से आपका क्लियर हो सके, एक्स्ट्रा फैक्ट से कहीं से भी क्वेश्चंस मिस ना हो। तो क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सन 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से आरंभ किया था? करेक्ट आंसर होगा दांडी से, ये भी ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन पलट के भी पूछा जा सकता है, महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब आरंभ किया था? तो 1930 में किया था, ध्यान रखेंगे। अब चलिए एक्स्ट्रा फैक्ट में, महात्मा गांधी 12 मार्च 1930, डेट वाइज भी दोनों ध्यान रखने का प्रयास करें। जो डाटा आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितने फैक्ट उनको हम लोग मिस नहीं कर सकते, और जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है उनको वीडियोस में डाला नहीं जा रहा है। सब कुछ हम लोग पढ़ नहीं सकते, सब कुछ हम लोग याद नहीं रख सकते, और सब कुछ याद रखकर हम लोग ना ही एग्जाम हॉल में जा सकते, ना वहाँ पे परफॉर्मेंस कर सकते हैं। लेकिन जो दोस्तों आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है उनको मिस नहीं किया जा सकता है।
एक्स्ट्रा फैक्ट है हमारा, महात्मा गांधी 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से 80 सहयोगियों के साथ पैदल चलकर 24 दिनों में लगभग 390 किलोमीटर की यात्रा कर दांडी, जो कि गुजरात के नवसारी जिले में स्थित है, जहां 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक कानून भंग, भंग कर सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया था। तो चले कब, ये भी बार बार पूछा था, 12 मार्च 1930 को, और पहुंचे कब, 24 अप्रैल 1930 को। ये भी दोनों डेट आप लोग ध्यान रखेंगे, दांडी से रिलेटेड है, नमक कानून से। अब चलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा पूना समझौता, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी दोस्तों ये क्वेश्चन का आंसर आपके क्वेश्चन में ही डाल दिया गया है। पूना समझौता 1932 किनके बीच हुआ था, ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा था। पूना समझौता कब हुआ था, तो 1932 में हुआ था। अब क्वेश्चन है किनके बीच में हुआ था, तो गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। एक्स्ट्रा फैक्ट पे ध्यान देंगे। ऐतिहासिक पूना समझौता जो कि 1932 में हुआ था, महात्मा गांधी एवं भीमराव अंबेडकर के मध्य में हुआ था। यद्यपि इस बार गांधी जी ने स्वयं हस्ताक्षर नहीं किए, बल्कि इस बार अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों द्वारा हस्ताक्षर किए गए। आगे ध्यान दीजिएगा, 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित इस समझौते में दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के स्थान पर सामान्य वर्ग के तहत ही सीटें आरक्षित करने की व्यवस्था थी। ये दोस्तों कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में ऑप्शन देके पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है, जो कि लिखा हुआ है 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित इस समझौते में दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के स्थान पर सामान्य वर्ग ये दिया जाता है, सामान्य वर्ग के तहत ही सीटें आरक्षित करने की व्यवस्था थी। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से रिलेटेड है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा, नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ और किस वर्ष में पड़ी थी, तो 1907 में के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। पूरी तरह ध्यान रखेंगे, कब हुआ था, 1907 में हुआ था, कहाँ पे हुआ था, सूरत में हुआ था। ध्यान रखेंगे दोनों चीजें, जिसमें नरम दल व गरम दल दोस्त का अलग अलग दोस्तों विभाजन हो गया था। अब चलिए एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे जहां से पूरी बातें क्लियर होंगी, ध्यान देंगे। नरम दल और गरम दल के बीच फूट वर्ष 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रासबिहारी घोष ने की थी। ये बार बार पूछा था, 1907 के कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, तो डॉक्टर रासबिहारी घोष ने की थी। वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से यह दोनों दल पुनः एक हुए। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी, जिसमें दोनों दल एक हुए थे 1916 के कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार के द्वारा की गई थी। पूरी तरह से रट लेंगे, रिवीजन जरूर करेंगे या फिर पीडीएफ लेके अंडरलाइन लगा के दोस्तों एक अच्छी स्टडी करने का प्रयास कीजिएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों ध्यान दीजिएगा, करंट अफेयर से रिलेटेड है। प्रधानमंत्री जन धन योजना सभी लोग सुनेंगे, ये भी आपके ट्रेंड में है क्वेश्चन। प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी, तो 2014 में। एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे, प्रधानमंत्री जन धन योजना में भारतीय समावेशन पर एक राष्ट्रीय मिशन है, जिसका उद्देश्य देश भर में सभी परिवारों को बैंकिंग सुविधाएं मुहैया कराना और प्रत्येक परिवार का बैंक खाता खोलना है। इस योजना की घोषणा कब हुई थी, तो 15 अगस्त 2014, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तथा इसका शुभारंभ किया कब किया गया था? तो 28 अगस्त 2014 को। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। घोषणा हुई थी 15 अगस्त 2014 और इसका शुभारंभ किया गया था 28 अगस्त 2014 से। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा हिंदी से है। आप लोग जानते हैं हिंदी के पाठ्यक्रम से भी इसमें क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्वेश्चन है हमारा, महात्मा का सही विलोम शब्द होगा, यानी विपरीतार्थक विलोम शब्द से क्वेश्चंस लिया गया है। सबसे पहले क्वेश्चन करेंगे, उसका आंसर देंगे, पुनः हम लोग यहाँ से इस टॉपिक से जितने भी मोस्ट हमारे क्वेश्चंस बनते हैं एक साथ कवर कर लेंगे। क्वेश्चन है हमारा, महात्मा महात्मा का सही विलोम शब्द होगा तो दुरात्मा होगा। एक चीज ध्यान रखें दोस्तों, मैं बार बार बोलता हूँ, जब भी आप लोग क्वेश्चंस हिंदी के क्वेश्चन सॉल्व करें, वर्तनी पर खास ख्याल रखें, पूरी तरह से फोकस करें, चारों ऑप्शन आप लोग एग्जाम में चेक करें और जो सबसे सटीक लगे, ऐसा नहीं एक ऑप्शन देखा थोड़ा सा लगा सही उसी को टिक कर दिए। ज़्यादा क्वेश्चन हमारे हिंदी के वर्तनी के वर्तनी के कारण दोस्तों, यानी स्पेलिंग मिस्टेक की वजह से गलत हो जाते हैं और एक क्वेश्चन गलत होता तो आप लोग जानते हैं निगेटिव मार्किंग झेलते हैं और कितनी रैंक नीचे आते हैं आप लोग जानते ही हैं। अब देखिएगा आगे, एक तरफ शब्द दिया गया है, फिर विलोम शब्द दिया गया है, फिर शब्द दिया गया है, फिर विलोम शब्द दिया गया है। अब ध्यान दीजिएगा, अवनति का विलोम उन्नति होता है। अब एक चीज और ध्यान दीजिएगा, रिवीजन इसीलिए अनिवार्य होता है। अब उन्नति का पूछा जाए तो अवनत होगा, दोनों तरफ से ध्यान रखें, किसी भी तरफ से पूछा जा सकता है, कोई भी शब्द आपके एग्जाम में दिया जा सकता है, कोई भी ऑप्शन आ सकता है। अल्पायु का क्या होगा? दीर्घायु होगा। अब दीर्घायु को पलट के पूछा जाए तो अल्पायु होगा, ये भी ध्यान रखेंगे। अब चलते हैं आगे हम लोग। उपेक्षा का विलोम अपेक्षा का विलोम उपेक्षा होगा, अग्रज का विलोम अनुज होगा। अब अनुज का विलोम पूछा जाए तो अग्रज होगा। अक्षम का विलोम सक्षम होगा, अतिवृष्टि का विलोम अनावृष्टि होगा। अब अनावृष्टि को पलट के पूछा जाए कि अनावृष्टि का विलोम क्या होगा तो अतिवृष्टि होगा। नेक्स्ट है उन्मुख का विलोम विमुख होगा, उत्साह का विलोम निरुत्साह होगा। नेक्स्ट है प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होगा और प्रवृत्ति का विलोम निवृत्ति होगा। नेक्स्ट है नूतन का विलोम पुरातन होगा और आकर्षण का विलोम विकर्षण होगा। नेक्स्ट है कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न होगा और संक्षेप का विलोम विस्तार होगा। दोस्तों जितने टॉपिक्स आपके ट्रेंड में हैं उनको पूरी तरह से या तो नोट डाउन करें या सारे का दोस्तों एक अच्छी तरह से समझते हुए उनका प्रिपरेशन करने का प्रयास करें। वो सारे टॉपिक्स कौन से हैं? महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, संघ एवं राज्य क्षेत्र से पूछे जाएंगे, नागरिकता से पूछे जाएंगे, मूल अधिकार हो गया, मौलिक कर्तव्य होगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हो गए, उसके अलावा महाधिवक्ता महान्यायवादी हो गए, राष्ट्रपति राज्यपाल लोकसभा राज्यसभा से क्वेश्चंस हो गए, लोक नियंत्रक महालेखा परीक्षक से क्वेश्चन होगा, योजना आयोग से हो गया, पंचवर्षीय योजना से हो गया, नीति आयोग से क्वेश्चंस हो गए, शास्त्रीय नृत्य एवं लोक नृत्य भारत के प्रमुख मेले उत्सव त्योहार से क्वेश्चंस हो गए, वादक एवं उनके वाद्य यंत्र से क्वेश्चन हो गए, महत्वपूर्ण समाज सुधारक से क्वेश्चंस हो गए, जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म हो गया आपका दोस्तों। इसके अलावा महत्वपूर्ण दिवस से क्वेश्चंस हो गए, करंट अफेयर से दोस्तों मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हो गए, खेल जगत के क्वेश्चंस हो गए, जनरल साइंस के मोटे मोटे क्वेश्चंस हो गए, भारत के प्रमुख नदियों से क्वेश्चंस होंगे। ये सारे दोस्तों आपके ट्रेंड में रहेंगे। जनगणना 2011 पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहिए। आपके हर शिफ्ट में अधिकांश क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेंगे, या फिर इन टॉपिक्स को आप लोग नोट डाउन कीजिए और उनके इर्द गिर्द जितने एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं पूरी तरह से कवर कीजिए, या फिर दोस्तों पीडीएफ लीजिए, एक अच्छी प्रिपरेशन करने का प्रयास कीजिए ताकि आप उस भीड़ में न रहें। और कहीं से दोस्तों आप दो वीडियो देखते हैं, दो मिनट देखते हैं, तीन मिनट देखते हैं, स्किप कर देते हैं, इससे कुछ भी होने वाला नहीं है। जब तक आप लोग उन सभी ट्रेंड जितने टॉपिक्स हैं उनको पूरी तरह से क्लियर नहीं करेंगे, आप भी उसी भीड़ में शामिल रहेंगे। अगला है हमारा क्षणिक का दोस्तों विलोम तो शाश्वत होगा, अब शाश्वत को पलट दिया जाए तो क्षणिक होगा। नेक्स्ट है लौकिक का विलोम अलौकिक होगा, संयोग का विलोम वियोग होगा, भौतिक का विलोम आध्यात्मिक होगा, गृहस्थ का विलोम सन्यासी होगा, घृणा का विलोम प्रेम होगा, आदान का विलोम प्रदान होगा, आविर्भाव का विलोम तिरोभाव होगा, विस्तृत का विलोम संक्षिप्त होगा, कपटी का विलोम निष्कपट होगा। क्या होगा? निष्कपट होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला दोस्तों आग्रह का विलोम दुराग्रह होगा, सत्कार का विलोम तिरस्कार होगा, उर्वर का विलोम अनुर्वर होगा, वसंत का विलोम पतझड़ होगा, उत्तरायण का विलोम दक्षिणायन होगा। देखिएगा यहाँ पे उत्तरायण है, अब दक्षिणायन दिया जाए ना लगा दिया जाए, आप लोग चारों ऑप्शन ना दोस्तों ध्यान दें तो ऐसे क्वेश्चंस पूरी तरह से गलत होने के दोस्तों संभावना रहते हैं। नेक्स्ट, हिंसा का विलोम अहिंसा होगा, सहयोगी का विलोम प्रतियोगी होगा, प्रतियोगी पलट दीजिए तो सहयोगी होगा, सुलभ का विलोम दुर्लभ होगा। नेक्स्ट है संकीर्ण का विलोम विस्तीर्ण होगा और विशेष का विलोम सामान्य होगा। ये विलोम शब्द से उठाए गए क्वेश्चन से दोस्तों। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों बलवंत राय मेहता यानी कि पंचवर्षीय योजना से है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन है बलवंत राय मेहता समिति का संबंध किससे है? तो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था से ये आंसर हो गया। अब एक्स्ट्रा फैक्ट क्लियर करते हैं। बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की अनुशंसा की थी, जिसमें ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत पंचायतों के तीन स्तर शामिल हैं। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था को लागू की गई। ये भी बार बार पूछा जाता है। अब नोट पे ध्यान दे देंगे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो में पंचायती राज प्रणाली की व्याख्या की गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो में पंचायती राज प्रणाली की व्याख्या की गई है। अगला देखेंगे तिहत्तरवें संविधान संशोधन, अभी हमने जिक्र किया था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा ग्राम पंचायत स्तर पर महिलाओं के लिए कम से कम तैंतीस प्रतिशत पद आरक्षित होने का प्रावधान है। अभी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानबे में। तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है तो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला चल, चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे? मोस्ट इंपॉर्टेंट है तीन सौ अड़सठ, जो कि दोस्तों संविधान संशोधन प्रक्रिया से संबंधित है और ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है, संविधान संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया संविधान संशोधन प्रक्रिया आर्टिकल 368। अब क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे? तो संविधान संशोधन प्रक्रिया से संबंधित है। ध्यान देंगे आप लोग एक्स्ट्रा फैक्ट को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन की प्रक्रिया से है। भारतीय संविधान के भाग 20 में यह है, ये भी ध्यान रखेंगे। किस भाग में आता है? आर्टिकल 368, तो भाग 20 में आता है। भारतीय संविधान के बीस भाग 20 में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान का संशोधन करने की शक्ति भारतीय संसद को प्रदान की गई है। साथ ही इसी अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का भी उल्लेख किया गया है, ध्यान रखेंगे आप लोग। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका भी जिक्र हो चुका है। महाधिवक्ता, अभी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल ही उठा लीजिए, कम से कम पांच से सात बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन है भारत सरकार का, और आप सीजीएल सीएचएसएल जितने भी क्वेश्चन एग्जाम्स हुए हैं आप लोग देख सकते हैं, सब में पूछे गए हैं और बार बार रिपीट हुए हैं। क्वेश्चन है भारत सरकार का मुख्य विधि अधिकारी कौन होता है? तो भारत का महान्यायाधीश होता है, नहीं कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अब ध्यान दीजिएगा, संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति महान्यायाधीश की नियुक्ति करता है। तो राष्ट्रपति के द्वारा महान्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। अभी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि महान्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किस अनुच्छेद में आते हैं? 76 में आती है, और इन्हें भारत का प्रथम मुख्य मुख्य विधि अधिकारी या प्रथम विधि अधिकारी के नाम से जाना जाता है। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। इन्हें अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार होता है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा हिंदी से है। महत्वपूर्ण पुस्तकों से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट जितने बनते हैं हम लोग एक साथ उठा लिए हैं। क्वेश्चन हमारा सबसे पहले, परीक्षा गुरु नामक रचना के रचनाकार कौन है? तो श्रीनिवास दास हैं। यह क्वेश्चन और आंसर हो गया। अब चलिए एक साथ कवर करते हैं। एक तरफ रचना दिया गया है, दूसरी तरफ रचनाकारों के नाम दिए गए हैं। सबसे पहले पृथ्वीराज रासो, मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो इनके रचनाकार हैं चंद वरदाई। नेक्स्ट है बीजक, इनके रचनाकार कबीर दास हैं। पद्मावत, इनके रचनाकार मलिक मोहम्मद जायसी हैं। भारत दुर्दशा, इनके रचनाकार भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। चिंतामण, इनके रचनाकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला है अनामिका, अनामिकी का दोस्तों रचनाकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नेक्स्ट है दीपशिखा, इनके रचनाकार है महादेवी वर्मा। कौन है? महादेवी वर्मा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला है दोस्तों दीपशिखा, दीपशिखा के रचनाकार है महादेवी वर्मा। और गोदान, गोदान के रचनाकार है प्रेमचंद। पार्टी कामरेड, इनके रचनाकार है यशपाल। मैला आंचल, इनके रचनाकार है फणीश्वर नाथ रेणु। नेक्स्ट है नदी के द्वीप, एक उपन्यास है, इनके रचनाकार है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन। कभी कभी शॉर्ट में दिया था, पूरा नाम भी बताना होता है, इसलिए ऐसे भी क्वेश्चन हम डाल देते हैं।
नेक्स्ट है त्यागपत्र, इनके रचनाकार जैनेन्द्र कुमार हैं और ध्रुव स्वामिनी इनके रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद। अब चलेंगे ज्योग्राफी का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? ये क्वेश्चन रखा गया है। तो राइट आंसर क्या होगा? मंगल ग्रह। किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? तो मंगल ग्रह को। अब एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत सारे क्वेश्चन एक साथ सॉल्व होंगे, ध्यान दीजिएगा। मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। इसका लाल रंग आयरन ऑक्साइड के कारण है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसको दो उपग्रह फोबोस और डिमोस हैं, जबकि शुक्र ग्रह को भोर का तारा तथा साँझ का तारा कहा जाता है। बुध ग्रह सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह तथा सबसे छोटा ग्रह है और बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। रिवीजन जरूर कीजिएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ध्यान दीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त दर्पण होता है तो उत्तल लेंस होता है। अब बहुत सारे क्वेश्चन एक साथ हमारे क्लियर होंगे, ध्यान दीजिएगा। मोटर गाड़ियों में साइड की वस्तुओं को देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब आभासी सीधे वस्तु से छोटे बनते हैं। इसके द्वारा काफी बड़े क्षेत्र की वस्तुओं का प्रतिबिंब एवं छो-, एक छोटे से क्षेत्र में बन जाता है। इस प्रकार उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है, इसलिए इसे मोटर वाहनों तथा बसों में चालक के बगल में पीछे के ट्रैफिक के दृश्यावलोकन के लिए लगाया जाता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। अब अगला कॉन्सेप्ट देखिएगा, निकट दृष्टि दोष एक साथ जोड़ दिए हैं, ये भी काफी कंफ्यूजन क्रिएट करता है, तो ध्यान दीजिएगा। निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति पास रखी वस्तु को देख लेता है, किंतु एक निश्चित दू-, निश्चित दूरी से अधिक दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है। इस स्थिति में दूर की वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बनकर उसके आगे बनता है। इसके निवारण के लिए फ-, उपयुक्त फोकस दूरी के अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ध्यान देंगे, निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दोनों ध्यान रखेंगे, काफी कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.